पूर्व केंद्री मंत्री राम विलास पाज़मान निदन से पहले तीन दशक से अधिक जित बंगले में रह रहे थे वह राश्पती कोविंद के लिए कारेकरत किया गया है सूत्रों ने गुरुवार को बताया कि 12 जनपत इस तीद बंगले को कोविंद के लिए तयार किया जा रहा है उनकी बेटी ने हाली में इस बंगले का निरक्षन किया था शुरू में ये बंगला रेल मंत्री अश्वनी को अवंटित किया गया था जो कि अब दिल्ली के एक बहुत बड़े बंगले में रह रहे है राश्पती कोविंद का कारेकाल 24 जुलाई को खत्म हो रहा है सूत्रों ने कहा है कि 12 जनपत बंगला अभी तक अधिकारिक रूप से किसी को अवंटित नहीं किया गया है उसे राश्पती कोविंद के नए आशियाने के तोर पर तयार किया जा रहा है जो कि अपना कारेकाल समाप्त होने के बाद उसमें रहेंगे कोविंद का कारेकाल 24 जुलाई को खत्म हो रहा है राम विराज पास्वान के बेटे चिराग ने नोटिस मिलने के बाद ये बंगला खाली कर दिया था इस बंगले का इस्तेमाल वो अपनी पार्टी की बैठक के लिए वो अन्न चीजों के लिए करते थे आपको बता दे 18 जुलाई को राजपती के चुनाओं होने जा रहे हैं इसलिए पार्टी ने रामनात कोविंद को एक नया बंगला अवंटित किया है यूरो रिपोर्स आईपीन